हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप मॉडल सेट नंबर 11 टू 15 देखने वाले हो, जो कि आपके स्पीडी के साइंस वाले बुक से लिया गया। जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा, speedy science 11 to 15 100 plus one liner आज के इस क्लास में आपको देखना है, ठीक है, जो कि आपके Bssc के लिए आज का क्लास बनाया गया है। जो लोग Bssc की तैयारी कर रहे हो, करना चाहते हैं, पहली बार इस चैनल पर आए हैं, एक बार आप प्लेलिस्ट में आकर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। प्लेलिस्ट में आकर आप चेक करेंगे Bssc के लिए तीन पब्लिकेशन, जिसमें कि प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम फर्स्ट, किरण और क्राउन का प्रैक्टिस सेट चल रहा है, तो आप एक बार ज़रूर आकर प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा क्लास को, ठीक है। अगर आप में से किसी को क्लास का पीडीएफ चाहिए होगा, नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे सारा पीडीएफ अवेलेबल है। जो लोग टेलीग्राम नहीं चलाते हो या उनको कोई कोई और प्रॉब्लम हो तो वो तो आप ना व्हाट्सएप पे भी क्लास का पीडीएफ ले सकते हैं। इसके उसके लिए ना आप देखिए या नंबर नोट कर लेंगे nine five seven six eight four three five five zero. इस नंबर पर आपको क्लास के लिए मैसेज करना है, कौन सा क्लास का कौन सा पीडीएफ चाहिए मैसेज करिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। कोशिश करिए टेलीग्राम पर जुड़ जाने का, टेलीग्राम जो नहीं चलाते हो उनके लिए ये नंबर दिया गया है, ठीक है। तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहले नंबर फर्स्ट में वन लाइनर। सबसे हल्की धातु आपसे पूछा है कौन सी है, तो देखिए लिथियम हो जाएगा। सबसे हल्की धातु पूछेगा तो लिथियम है। चावल को पॉलिश करने से कौन सी विटामिन है जो नष्ट हो जाती है? चावल चावल को आपको पता है पॉलिश किया जाता है अच्छा दिखने के लिए और थोड़ा कुछ ज़्यादा दिन तक सही से रखने के लिए, तो थायमिन जो है वो उसका नष्ट हो जाता है, ठीक है। चावल को पॉलिश करने से थायमिन ख़त्म हो जाता है। प्याज तथा लहसुन में गंध जो होता है वो किस तत्व के कारण होता है, तो पोटेशियम की वजह से होता है, ध्यान रखेंगे। प्याज और लहसुन में गंध अगर पूछे किस तत्व की वजह से, तो आपको पोटेशियम बताना है। किस पदार्थ को लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है, क्या लगाएंगे अगर ब्लड कहीं से निकल रहा है, तो फेरिक क्लोराइड का यूज किया जाता है ब्लड को रोकने के लिए, ठीक है। सबसे भारी धातु अगर पूछेगा कौन सी है, तो ऑस्मियम आपको ध्यान रखना है। सबसे भारी धातु अगर पूछेगा तो ऑस्मियम आपको जवाब देना है। डी टू ओ का सामान्य नाम क्या है, तो भारी जल। भारी जल को आप डी टू ओ के नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा। अणुभार अगर आपसे पूछे कितना होता है तो बीस अणुभार उसका ध्यान रख लीजिएगा। पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक कौन सा तत्व मिलता है, तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन मिलता है, ठीक है। प्रैक्टिस सेट में काफ़ी बार ये सब बताया जा चुका है आपको। भूपर्पटी पर अगर पूछेगा सर्वाधिक तत्व में कौन सा, तो ऑक्सीजन मिलता है। फ्रेंड्स जो लोग नए हो समझिएगा इस बात को कि SPEEDY SCIENCE का जो आपका बुक है ना, SPEEDY SCIENCE का काफ़ी अच्छा बुक है आपके Bssc एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। आप इसे एक बार अच्छे से जब देखेंगे तो आपको पता चलेगा। प्रैक्टिस सेट में जो भी प्रैक्टिस सेट या जो पहले का एग्जाम दो हज़ार चौदह वाला जो था उसमें आप देखेंगे तो लूस ये जो आपका SPEEDY SCIENCE है काफ़ी हद तक कहिए कि अच्छा है। तो सबसे पहले आप SPEEDY SCIENCE को कंप्लीट करिए, सबसे कहिए कि सस्ता में सबसे बेस्ट बुक अगर है तो SPEEDY SCIENCE है। पहले इसे आप कर लीजिए, फिर आप किसी और बुक पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ से आपका ना मानिए कि मतलब सेवेंटी से लेके एट्टी परसेंट मिनिमम यहाँ से ही आपका कंप्लीट होता है। ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो यहाँ से आपको नहीं मिलेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसीलिए अच्छे से क्लास को देखिए, आप, आपके पास अगर बुक हो तो अच्छे से पढ़ाई करिएगा। प्राकृतिक वरण के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया है? तो डार्विन के द्वारा किया गया, ध्यान रखेंगे। प्राकृतिक वरण के सिद्धांत को डार्विन ने, डार्विन ने मतलब प्रतिपादित किया दिया है, ठीक है। फोटोक्रोमेटिक कांच में क्या व्यवहृत होता है? तो सिल्वर आयोडाइड हो जाएगा। नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? साइट्रिक अम्ल। कौन सी विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाती है, खत्म हो जाती है? तो विटामिन सी, अगर गर्म करेंगे ना तो विटामिन सी जो होता है वो गायब हो जाता है। स्याही के धब्बे को मिटाने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? अम्ल पूछा है तो ऑक्जेलिक अम्ल का यूज करते हैं स्याही के धब्बे को मिटाने के लिए। कीटों में होते हैं तो छः, मतलब छः जो है वो पाद और चार पंख, ध्यान रखेंगे। कीट में पूछेगा कितना पाद तो छः होता है और पंख अगर पूछेगा तो चार पंख होता है। खाने को ज़्यादा पकाने पर कौन सा जो अम्ल है वो नष्ट हो जाता है? तो फॉलिक अम्ल, ध्यान रखिएगा। खाना को ज़्यादा पकाइएगा तो कौन सा अम्ल नष्ट होगा? तो फॉलिक अम्ल जो है ये ख़त्म हो जाता है। दूध में कौन अम्ल पाया जाता है? तो दूध में लैक्टिक अम्ल होता है, ध्यान रखिएगा, दूध में लैक्टिक अम्ल। गेवाइटर रोग का क्या कारण है? तो शरीर में ना आयोडीन की कमी हो जाता है। क्या कारण पूछेगा तो गेवाइटर रोग का क्या कारण है? तो शरीर में आयोडीन की कमी होना, ठीक है। एपीकल्चर का संबंध किस क्षेत्र से है? मधुमक्खी पालन का संबंध है किस चीज़ से? एपीकल्चर कल्चर से है। सेरीकल्चर के बारे में पूछेगा तो रेशम उत्पादन से, ठीक है। सेरीकल्चर पूछेगा तो रेशम उत्पादन से, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन से होता है। प्रोटीन का पाचन किस अंग में होता है? तो देखिए प्रोटीन छोटी आंत में पचता है। हीमोफीलिया किस प्रकार का रोग है? तो अनुवांशिक रोग, ध्यान रखेंगे। हीमोफीलिया जो है ना, हीमोफीलिया यह अनुवांशिक रोग होता है। दूध का फटना, दूध से दही बनना, यह किस क्रिया से होता है? तो ये किण्वन क्रिया से होता है, ठीक है। दूध का फटना या फिर दूध से दही का बनना किण्वन, किण्वन के द्वारा होता है, ठीक है। इंसुलिन की खोज किसने किया था? तो बैंटिक एवं बेस्ट के द्वारा इंसुलिन की खोज की गई थी। पारसेक किस भौतिक राशि का मात्रक होता है? तो खगोलीय दूरी का, ठीक है। पारसेक जो है ना ये खगोलीय दूरी का मात्रक होता है। गाय के दूध का पीला रंग किसके वजह से होता है? तो कैरोटीन के वजह से। क्या होता है? गाय के दूध का रंग कैसा होता है? पीला होता है। मलेरिया का परजीवी क्या होता है? प्लाज्मोडियम होता है। मलेरिया का परजीवी पूछेगा तो प्लाज्मोडियम आपको बताना है। विकास, विकास के उत्परिवर्तन के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? तो ह्यूगो डी ब्रिज के द्वारा विकास के उत्परिवर्तन के सिद्धांत को प्रतिपादित किया गया था। किसके द्वारा? तो ह्यूगो डी ब्रिज, आप नाम ध्यान रखिएगा। धातुओं के वेल्डिंग के लिए किसका उपयोग किया जाता है? कौन सा गैस का? तो एसिटिलीन गैस, ध्यान रखेंगे। अगर पूछेगा धातु के, धातुओं के वेल्डिंग के लिए किसका आप यूज करेंगे तो एसिटिलीन गैस का यूज होता है। पॉलीथीन किसका बहुलक है? तो इथिलीन का बहुलक है। कौन सा? तो पॉलीथीन, ठीक है। लोहे को जंग से बचाने के लिए क्या किया जाता है? तो लोहे पर क्या होता है? जस्तीकरण करते हैं। हैलोजनों में सर्वाधिक क्रियाशील होता है कौन सा होता है? तो फ्लोरीन सबसे ज़्यादा क्रियाशील होता है। गैलेना किस धातु का अयस्क है? तो सीसा का अयस्क है। कौन सा? तो गैलेना जो है ये सीसा का अयस्क है। आंसू में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लाइसोजाइम पाया जाता है। पूछेगा आंसू में कौन सा एंजाइम, तो लाइसोजाइम पाया जाता है। आयोडीन की कमी से होने वाले घेंघा रोग से किस ग्रंथि की वृद्धि होती है? तो थायराइड ग्रंथि की होती है। पीएच का निर्धारण किसने किया था? सोरेनसन के द्वारा क्या किया गया था? पीएच का जो मान वगैरह होता है ये सब सोरेनसन के ही द्वारा दिया गया था, ठीक है। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन होती है? ग्लूटियस मैक्सिमस होता है। ध्यान रखेंगे, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी पूछेगा तो ग्लूटियस मैक्सिमस होता है, ठीक है। शरीर का घाव किस विटामिन से जल्दी भर जाता है? तो विटामिन सी से। फोटोग्राफी प्लेट पर किसकी कोटिंग की जाती है? सिल्वर ब्रोमाइड की। ध्यान रखेंगे, फोटोग्राफी प्लेट पर अगर पूछेगा किसकी कोटिंग तो सिल्वर ब्रोमाइड का किया जाता है, ठीक है। हैजा किस सूक्ष्मजीव के द्वारा होता है? तो विब्रियो कोलेरी के द्वारा होता है। कौन सा? हैजा होता है। मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन सी होती है? तो आप उसे महाधमनी के नाम से जानते हैं, महाधमनी होती है। रक्त में गैसों का आदान प्रदान किस अंग में होता है? तो फेफड़ा में, ठीक है। रक्त में गैस का आदान प्रदान पूछेगा तो फेफड़ा में। पृथ्वी की आयु का परिकलन किस विधि के द्वारा किया जाता है? यूरेनियम डेंटिक विधि के द्वारा पृथ्वी की आयु का परिकलन किया जाता है, ठीक है। देखिए, ब्लैक होल सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो एस चंद्रशेखर के द्वारा ब्लैक होल सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था, ठीक है। बोतल का कॉर्क किस वृक्ष की छाल से पाया जाता है? तो कोक से। दूध से क्रीम को अलग करने पर दूध के घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा बताइए? तो घनत्व जो है ये बढ़ जाता है। दूध से क्रीम को अगर अलग कर देंगे ना तो दूध के घनत्व का क्या होता है? दूध का घनत्व बढ़ जाता है। जंग लगने पर लोहे के भार में क्या परिवर्तन होता है? तो भार बढ़ जाता है लोहे में। आज जो प्रैक्टिस सेट है 19, उसमें आपको शायद ये क्वेश्चन बताया गया था, ठीक है।
सेम यही क्वेश्चन था। तो देखिए जंग लगने पर लोहे के भार में क्या परिवर्तन पूछेगा, तो भार जो है ना ये क्या होता है, बढ़ जाता है, ठीक है। देखिए चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है, तो चिकित्सा शास्त्र का अगर जनक पूछेगा तो हिप्पोक्रेटस को आप कहते हैं। मनुष्य के शरीर में कितना प्रतिशत जल होता है, तो पैंसठ से अस्सी परसेंट क्या होता है, जल रहता है, ठीक है। किस रोग में रक्त का थक्का नहीं जमता है, तो हीमोफीलिया में, ठीक है। हीमोफीलिया में क्या होता है, रक्त का थक्का नहीं जमता है। कुपोषण में सबसे अधिक कमी किसकी होती है, तो प्रोटीन की, ध्यान रखेंगे। कुपोषण में अगर पूछेगा सबसे ज़्यादा कमी किसकी होती है, तो प्रोटीन की होती है। शरीर में यूरिया किस अंग में बनता है, तो शरीर में यूरिया जो है आपके यकृत में बनता है। मनुष्य में बुढ़ापा किस ग्रंथि के लुप्त हो जाने के कारण आ जाता है, तो थाइमस ग्रंथि जब खत्म होने लगता है इंसान का तो बुढ़ापा आने लगता है, बुढ़ापा आ जाता है। रक्तचाप किसके द्वारा नियंत्रित होता है, तो एड्रिनल ग्रंथि के द्वारा क्या होता है, रक्तचाप का नियंत्रण होता है। दूध को किस ताप पर पाश्चुरीकृत किया जाता है, तो बासठ डिग्री सेल्सियस पर, ध्यान रखेंगे दूध को किया जाता है पाश्चुरीकृत किया जाता है। Bssc दस प्रतिशत का व्यापारिक नाम क्या है, तो गैमेक्सिन है। Bssc दस परसेंट का व्यापारिक नाम पूछेगा तो गैमेक्सिन आपको बताना है। दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है, तो दूध का खट्टा होना जीवाणु की वजह से होता है, ठीक है। कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी है, तो काली मिट्टी, जिसे आप रेगुर मिट्टी के भी नाम से जानते हैं। प्रैक्टिस सेट में बहुत बार यह भी बताया जा चुका है। महाराष्ट्र हो जाएगा आपका, गुजरात है, इन सभी जगह पे ये काफ़ी अच्छे से पाया जाता है, ठीक है, रेगुर यानी कि काली मिट्टी। बच्चे का लिंग किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है, तो पिता के गुणसूत्र पर। यह भी आपके प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन आ चुका था, सेवनटीन या सिक्सटीन में था। बच्चे का लिंग किसके द्वारा निर्धारित होता है अगर पूछेगा तो पिता के गुणसूत्र पर, ना कि माता के। जीवन रक्षक हार्मोन्स किस ग्रंथि से स्रावित होता है, तो एड्रिनल से होता है। बैरोमीटर में पारे के तल का एकाएक गिरना क्या प्रदर्शित करता है, देखिए बैरोमीटर में ना पारा का जो मतलब वो रहता है, लाइनिंग रहता है, वो जब एकाएक नीचे आता है तो इसका मतलब है कि आंधी तूफान आने वाला है। आर एच फैक्टर का संबंध किससे है, तो ब्लड से है। पेनिसिलिन बताइए क्या है, तो पेनिसिलिन क्या है, एंटीबायोटिक होता है। मनुष्य के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं, तो चार प्रकोष्ठ होता है, ठीक है। अंडा में कौन सी विटामिन नहीं पाया जाता है, तो विटामिन सी अंडा में नहीं रहता है। प्रोटीन का पाचन किस एंजाइम के द्वारा होता है, तो पेप्सिन के द्वारा प्रोटीन का पाचन होता है। बाइट्स रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, तो वृक्क को करता है, ध्यान रखेंगे। अंडे के किस भाग में प्रोटीन अधिक पाया जाता है, तो अंडे के किस भाग में पूछा ना प्रोटीन, तो जो उजला वाला पार्ट होता है उसमें प्रोटीन सबसे ज़्यादा रहता है, ठीक है। लोहे के किस रूप में कार्बन की मात्रा न्यूनतम होती है? तो पिटवा लोहा में कार्बन की मात्रा सबसे कम होती है। जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो जीव विज्ञान का आप जनक अरस्तु को कहते हैं। रासायनिक दृष्टि से वाटर ग्लास क्या है? तो वाटर ग्लास क्या है? सोडियम सिलिकेट होता है, ठीक है। दर्द दूर करने वाली दवाएं क्या कहलाती है? तो एनाल्जेसिक कहलाती है। दर्द दूर करने वाली दवा को आप एनाल्जेसिक के नाम से जानते हैं। प्रोटीन किससे बने होते हैं? तो प्रोटीन जो है आपके अमीनो अम्ल से बना होता है। दूध में कौन सी शर्करा पाई जाती है? लैक्टोज पाई जाती है। दूध में कौन सी शर्करा? तो लैक्टोज पाई जाती है। एंटीबायोटिक्स नष्ट करते हैं, क्या नष्ट करते हैं? तो बैक्टीरिया को। एंटीबायोटिक्स जो है ना ये बैक्टीरिया को ख़त्म कर देता है। लोह का अंश सबसे अधिक पाया जाता है कहाँ पर? तो हरी सब्जियों में। पूछेगा ना कि लोहा सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है, तो आपको हरा सब्जी ध्यान रखना है। रानी खेत बीमारी संबंधित है किस चीज़ से? मुर्गियों में। मुर्गियों में क्या होता है? रानी खेत बीमारी। अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग जो है ये प्रभावित होता है? तो मस्तिष्क। अल्जाइमर जो है ना ये मस्तिष्क को डैमेज करता है, ठीक है। अंडाणु का निषेचन प्रायः किसमें होता है? तो फैलोपियन ट्यूब में होता है, ठीक है। अंडाणु का निषेचन पूछेगा तो फैलोपियन ट्यूब में होता है। पौधे में जैव पदार्थों का वहन किसके माध्यम से होता है? तो फ्लोएम के माध्यम से पौधे में जैव पदार्थ का वहन होता है। इत्र की तीखी जो गंध है अथवा सुगंध है, इसकी पहचान मस्तिष्क के किस भाग के द्वारा की जाती है? तो देखिए सेरेब्रम के द्वारा क्या होता है? तीखा गंध या फिर सुगंध का पहचान किया जाता है किसके द्वारा? तो सेरेब्रम के द्वारा। एंटीबायोटिक एम्पीसिलीन प्राप्त होती है बैक्टीरिया से, ध्यान रखिएगा। इनमें से बताना है कि कौन सा तत्व, इनमें से नहीं मतलब कौन सा तत्व है जो हाइड्रोजन के साथ सबसे अधिक सम्मिश्रण बनाता है? तो कार्बन बनाता है, पता ही होना चाहिए आपको। कागज पर पुराने उंगलियों के चिन्हों को किससे विकसित किया जा सकता है? तो सिल्वर नाइट्रो नाइट्रेट के घोल से। डिहाइड्रेशन से प्रायः किस पदार्थ की कमी हो जाती है? सोडियम क्लोराइड की, ठीक है। डिहाइड्रेशन से किस पदार्थ की कमी होती है? तो सोडियम क्लोराइड की कमी हो जाती है। पैक करने के लिए जो प्रयुक्त करने वाली सेलोफेन होती है वो किससे बनी होती है? तो वो ग्लूकोज एसीटेट का बना होता है, ठीक है। कैंसर की प्रसिद्ध दवा टैक्सोल, कैंसर की प्रसिद्ध दवा कौन सा है? टैक्सोल है। टैक्सोल किस वृक्ष से प्राप्त किया जाता है? नाम है उसका है यू. ध्यान रखेंगे कैंसर की जो दवा है टैक्सोल, ये यू नामक पेड़ से मिलता है। चीन के शोधन के लिए कौन सा रंजक प्रयुक्त होता है? तो बॉन ब्लैक आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है, माफ़ कीजिएगा, चीनी के शोधन के लिए कौन सा रंजक प्रयुक्त होता होता है पूछेगा तो बॉन बोन ब्लैक आपको राइट आंसर हो जाएगा। कृत्रिम सिल्क कहलाता है, क्या कहलाता है? कृत्रिम सिल्क जो है आपका ये रेयॉन कहलाता है।
व्यक्ति का भार किस प्रकार के लिफ्ट में अधिक होता है? तो जो ऊपर की ओर गति से बढ़ रही हो वैसे क्या होता है लिफ्ट में? देखिए व्यक्ति का भार पूछेगा कि लिफ्ट में ऊपर जाने पे ज़्यादा फील होता है, नीचे आने पे कम फील होता है। लगेगा कि आपका वेट है ही नहीं शरीर में बिल्कुल जब आप नीचे आएंगे। हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी होती है? तो तीन होती है। द्रवों में ऊष्मा का सर्वोत्तम संवाहक कौन सा है? तो पारा हो जाएगा। तारों के टिमटिमाने का आंशिक कारण क्या होता है? तो वातावरणीय अपवर्तन की वजह से तारे का टिमटिमाना मतलब होता है। किसके साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है? तो वसा को। पूछेगा किसके साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है? तो वसा को उबालकर, ठीक है। मानव के कशेरुकों की कुल संख्या बताइए कितनी होती है? टोटल थर्टी थ्री यानी कि तैंतीस होता है। मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन तत्व की प्रतिशतता लगभग कितनी होती है? तो लगभग पैंसठ परसेंट रहता है, ठीक है। ग्लूकोमा किसका रोग होता है? तो ग्लूकोमा नेत्र का रोग होता है, ठीक है। सभी जैव यौगिक का अनिवार्य मूल तत्व कौन सा है? तो कार्बन हो जाएगा। सभी जैव यौगिक तत्व यौगिक का अनिवार्य मूल तत्व पूछेगा आपसे तो कार्बन आपको बताना है। फोटोग्राफी में कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? अम्ल पूछा है ना, तो ऑक्जेलिक अम्ल आपको बताना है। फोटोग्राफी में अगर पूछेगा अम्ल कौन सा, तो ऑक्जेलिक अम्ल का यूज किया जाता है, ठीक है। डायनासोर बताइए क्या थे? तो डायनासोर जो डायनासोर जो था ये मैसोजोइक सरीसृप में था, ठीक है। यह पूछा जा सकता है डायनासोर क्या थे, तो मैसोजोइक सरीसृप था। तो फ्रेंड्स अभी आपने मॉडल सेट नंबर 11 से लेकर के 15 तक देखा, जिसमें कि आपको लगभग 110 या 115 के आसपास वन लाइनर आपने देखा। आशा करता हूँ आज का भी क्लास आपको अच्छा लगा होगा। अगर SPEEDY SCIENCE का क्लास अच्छा लगा हो और देखना हो तो आप प्ले लिस्ट में आकर जरूर चेक कर लीजिएगा। प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम फर्स्ट लगभग लगभग ख़त्म हो चुका है, किरण और क्राउन पब्लिकेशन आपका चल रहा है, तो आप उसे भी आकर देख लीजिएगा। SPEEDY SCIENCE का भी क्वेश्चन आपके लिए लाया जा रहा है, जिसमें कि आपको पता होना चाहिए 25 टू 30 क्वेश्चन आपके आपके जो साइंस से ही आएगा और SPEEDY SCIENCE अच्छा खासा रोल प्ले करेगा। तो अगर आपको क्लास अच्छा लगा होगा तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे Bssc के लिए। कोई सजेशन देना हो तो आप आराम से कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिएगा ABC ACADEMY के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thanks.